प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग पाठ 27 रस परिचय के भाग दो का अध्ययन करेंगे। पूर्व भाग में हमने रस से संबंधित उसके उत्पत्ति, उसके सूत्रों के विषय में, रस विषयक जो विभिन्न सिद्धांत है, रस विषयक जो संख्या है, इन सभी विषयों पर हमने चर्चा की है। पूर्व कक्षा में हमने रस विषयक कुछ सिद्धांतों पर चर्चा की है। प्रस्तुत अध्याय में, प्रस्तुत भाग में हम रस विषयक जो अन्य सिद्धांत है उस पर हम चर्चा करेंगे। इसके अतिरिक्त रसों का क्रम क्या है और रसों का महत्व क्या है, रसों की संख्या क्या है, इनके स्थायी भाव क्या है, इनके वर्ण क्या है और इनके देवता आदि कौन है, प्रत्येक रसों के, इस पर भी हम चर्चा और परिचर्चा करेंगे। रस सिद्धांत विषयक जो सिद्धांत प्रस्तुत हैं उसमें भुक्तिवाद का अन्यतम स्थान है। भुक्तिवाद के प्रतिपादक भट्टनायक हैं। इनके अनुसार इन्होंने रस विषयक रस सूत्रों के ऊपर जो उन्होंने अपने विचार दिए हैं, उनका मत है न ताटस्थेन नात्म गतत्वेन रसः प्रतीयते नोत्पद्यते नाभिव्यज्यते। अर्थात उन्होंने भट्टनायक ने रस की निष्पत्ति के संबंध में उत्पत्ति, अनुमिति तथा अभिव्यक्ति के सिद्धांत का खंडन करके इन्होंने निष्पत्ति का अर्थ भुक्ति किया है और उनका मत भुक्तिवाद कहलाता है। इन्होंने तीन शब्दों से, नाटकस्थेन से इन्होंने उत्पत्तिवाद का, नात्मगतत्वेन से इन्होंने अनुमितिवाद का तथा प्रतीयते नोत्पद्यते और अभिव्यक्ति के सिद्धांत का खंडन करके, अर्थात इन्होंने उत्पत्तिवाद से भट्ट लोल्लट के उत्पत्तिवाद का, अनुमिति से भट्ट भट्ट शंकुक के अनुमितिवाद का और अभिव्यक्ति से आचार्य अभिनव गुप्त के अभिव्यक्ति सिद्धांत का खंडन किया और इन्होंने भरत के रस सूत्र में जो निष्पत्ति शब्द है उसका अर्थ इन्होंने भुक्ति किया और इनके द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत भुक्तिवाद कहलाया। आचार्य भट्टनायक ये सांख्य मतानुयायी थे, सांख्य मत को मानने वाले थे। इन्होंने संयोगात पद का अर्थ भोज्य भोजक संबंधात रखा और निष्पत्ति का अर्थ भुक्ति किया।
भट्टनायक ने अपने भुक्तिवाद की स्थापना के लिए शब्द में स्वीकृत अभिधा और लक्षणा शक्ति के अतिरिक्त भावकत्व और भोजकत्व नामक दो नए व्यापारों की कल्पना की। अर्थात जो कार्य शब्द से होता है, जिस शब्द से जिस अर्थ की प्रतीति होती है, भट्टनायक ने इसके अतिरिक्त दो और व्यापारों की उन्होंने चर्चा की और वह व्यापार था इनका प्रमुख भावकत्व और भोजकत्व व्यापार। इन्होंने दो नए विचारों की इन्होंने कल्पना की। इनके अनुसार भावकत्व व्यापार क्या है? तो कह रहे हैं शब्द का भावकत्व व्यापार, इस व्यापार में परिष्कार करके उसमें से व्यक्ति विशेष के संबंध को हटाकर उसका साधारणीकरण कर देता है। अगर इसको समझा जाए तो सामान्य शब्दों में है कि राम और सीता जो है वह एक विशिष्ट व्यक्ति है और किसी विशिष्ट व्यक्ति के जब हम वर्णन करते हैं तो हम उस रसानुभूति से हम राम और सीता विषयक, शिव और पार्वती विषयक, देवताओं के प्रति रति विषयक वर्णन हम नहीं कर सकते हैं। उनमें हमें असहज की स्थिति होती है, इसलिए उनके विषय में जो भी कुछ चर्चा की जाती है वह भाव के अंतर्गत आती है। तो कैसे यह अनुभव हो, कैसे यह हम इसको भुक्तिवाद माने, कैसे हम इसको अनुभव करें? तो यहाँ पे भट्टनायक ने कहा है कि हम राम और सीता के जो विशेष गुण है उसको हम हटा देंगे और उस विशेष गुण को हटाने के बाद जब वो सामान्य राम सीता हो जाते हैं तो हम उनका क्या कर देंगे, साधारणीकरण कर देंगे। इसलिए कह रहे हैं कि शब्द का जो भावकत्व व्यापार है, इस व्यापार में परिष्कार कर उसमें से व्यक्ति विशेष के संबंध को हटाकर, अर्थात राम और सीता के उसके विशेष संबंध को हटाकर उसका साधारणीकरण कर देते हैं। साधारणीकरण मतलब उसके विशेष गुणों को हटा देना। तो साधारणीकरण से अभिप्राय यह है कि राम सीता आदि पात्र अपने विशिष्ट अंश का परित्याग करके साधारण नायक नायिका आदि के रूप में रह जाते हैं। जब हम राम को राम ईश्वर न मान करके हम साधारण नायक मानेंगे और सीता को ईश्वर का अंश न मान करके एक नायिका के रूप में जब हम इनको मानते हैं तो हम उनका क्या करते हैं, साधारणीकरण कर देते हैं। हम उनको एक साधारण नायक और नायिका के रूप में ले लेते हैं, तब हमको उनके अंदर रसानुभूति होती है। तो जो उन्होंने दो व्यापार माना, भावकत्व व्यापार और भोजकत्व व्यापार, तो जो भावकत्व व्यापार है वही उनके अंदर के जो विशेष गुण है उनको हटा देता है।
वो विशेष गुण क्या है? राम और सीता आदि के दो अंश हैं, दो विशिष्ट अंश हैं। एक है विशिष्ट अंश रामत्व और सीतात्व, विशिष्ट गुण वाले राम और विशिष्ट गुण वाले सीता। लेकिन जब हम उनको साधारण अंश में ले आएंगे तो हम उनको साधारण नायक और नायिकात्व के रूप में उनको हम सामने लाते हैं। तो भावकत्व व्यापार क्या करता है और भोजकत्व व्यापार क्या करता है, इस पर चर्चा करते हैं। भावकत्व व्यापार द्वारा राम और सीता का साधारणीकरण होता है, अर्थात हम उनको साधारण नायक और नायिका मानते हैं, अर्थात उनके विशिष्ट अंश परित्यक्त होकर साधारण नायक नायिका मात्र रह जाते हैं। तथा शब्द का भोजकत्व व्यापार सामाजिक को रस का साक्षात्कारात्मक भोग करवाता है। जब हम उनको सामान्य नायक और नायिका मान लेंगे तो उनका जो अभिनयगत जो व्यापार होगा उसी से सामाजिक को रस की अनुभूति होगी। यदि हम राम भगवान और सीता माता मान करके उनको अनुभूत करेंगे तो वह अनुभूति रसानुभूति नहीं होगी जो एक सामान्य नायक और नायिका मान करके सामाजिक को रसानुभूति करता है। अब भट्टनायक का जो यह सिद्धांत है भुक्तिवाद, कि पहले हम उनके विशिष्ट अंश को हटा करके हम राम और सीता को साधारण नायक और नायिका मानेंगे और उस साधारण नायक और नायिका से हम रस को भोगेंगे, भुक्ति करेंगे। तो इनके जो सिद्धांत है उसमें जो दोष है कि विभावादीनाम साधारणीकरणार्थम काव्य शब्दानामेव भावकत्व व्यापारः अंगीकृतः, अर्थात साधारणीकरण के द्वारा जो हम भावकत्व व्यापार के द्वारा जो हम साधारणीकरण करते हैं स च अयुक्तः, वह अलग है। भावकत्वं च सहृदय धर्मः भवतु न तो शब्द धर्मः। कह रहे हैं जो भावकत्व व्यापार है वह शब्द का धर्म नहीं है, वह तो सहृदय का धर्म है, सामाजिक का धर्म है। सामाजिक इस कार्य को करेगा, उनके विशिष्ट अंश को हटाता है या रखता है, तो यह कार्य तो सहृदय का है, लेकिन आचार्य भट्टनायक ने इसको उन्होंने भावकत्व व्यापार के माध्यम से हटाया है। यह उनका एक दोष है जो कि परवर्ती आचार्यों को उचित नहीं प्रतीत हुआ। किंतु साधारणीकरण जो इनका सिद्धांत है, आचार्य भट्टनायक का जो भोजकत्व व्यापार है, जो साधारणीकरण का इनका जो सिद्धांत है, यह काव्यशास्त्र को एक नए विचार देने के कारण इनका महत्वपूर्ण योगदान माना जाता है। अगले सिद्धांत के रूप में अभिव्यक्तिवाद को जाना जाता है और अभिव्यक्तिवाद जो है यह रससूत्र का जो सबसे प्रामाणिक सिद्धांत माना जाता है। इसके जो रचयिता है, इस सिद्धांत को मानने वाले अभिनव गुप्त ध्वनिवादी आचार्य हैं, अर्थात यह ध्वनि संप्रदाय को मानने वाले हैं और इसलिए इन्होंने रससूत्र में जो निष्पत्ति शब्द है उसका अर्थ इन्होंने अभिव्यक्ति माना है।
आचार्य अभिनव गुप्त के अनुसार इन्होंने रस की उत्पत्ति किसमें मानी? सामाजिक में मानी या अनुमिति की या उत्पत्ति की? क्या किया गया इनके द्वारा? तो कह रहे हैं आचार्य अभिनव गुप्त के अनुसार सामाजिक में रसानुभूति वह अभिव्यक्ति होती है। अर्थात इन्होंने रस की अनुभूति किसमें माना? सहृदय संवेद्य सामाजिक में माना। जो दर्शक जो सामाजिक पुस्तक को पढ़ रहा है या देख रहा है, उन्होंने रस की अनुभूति उसमें माना, न कि उन्होंने अनुकार्य राम आदि में, न ही नट अभिनेता आदि में माना। उन्होंने किसमें माना? राम आदि के गुणों का जो अभिनेता मंचन कर रहा है, उन्होंने इन दोनों में रस की अनुभूति न मान करके रस की अनुभूति किसमें मानी? सामाजिक में मानी। और वह अनुभूति नहीं, उन्होंने उसके लिए एक शब्द प्रयुक्त किया, अभिव्यक्ति। उनके अनुसार सामाजिक में रसानुभूति वह अभिव्यक्ति होती है। आचार्य अभिनव गुप्त ने रस की स्थिति तटस्थ राम या नट आदि में न मानकर आत्मगत अर्थात सामाजिक गत मानी है। सामाजिक में भी रस की उत्पत्ति या अनुमिति न मान करके अभिव्यक्ति माना है, अर्थात सामाजिक को रस की अभिव्यक्ति होती है। रस विषयक ये चारों सिद्धांत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। इसके आगे हम देखते हैं करुण रस विषयक आक्षेप। रस की संख्या के विषय में तो आपसे चर्चा आगे भी भी होगी। करुण रस विषयक आक्षेप क्या है? करुण रस को रस माना जाना चाहिए या नहीं माना जाना चाहिए, इस विषय में आचार्यों में मतभेद रहा है। करुण रस के विषय में जो यह भ्रांति है कि यह आनंदमय नहीं होता है, यह उचित नहीं है। यदि करुण रस दुख रूपी होता, दुखद होता, तो कोई भी कवि कवि वाल्मीकि करुण रसात्मक रामायण काव्य की रचना नहीं करते। काव्य रूप में करुण रस भी आनंददायक होता है। इसको हम इस अर्थ में समझे कि लोक में जो दुख है वह तो दुखद है, उसमें कोई आनंद की अनुभूति नहीं होती है। घर में कोई अप्रिय घटना होती है, उससे जो दुख हमें उत्पन्न होता है वो रसानुभूति नहीं है। किंतु यदि हम काव्य में, यदि हम चित्र में, नाटक में यदि हम किसी घटना को देखते हैं, किसी काव्य में किसी घटना को पढ़ते हैं, तो उसमें अगर कोई दुखद घटना है तो उसको पढ़ने के बाद हमारे मन में जो भाव उत्पन्न होता है वह आनंददायक होता है। जैसे राम और सीता का जो वियोग है, उस वियोग को पढ़ने के बाद जो हमको रसानुभूति होती है वह करुण रस है। यह रस वास्तविक जीवन के रस से अलग होता है। वास्तविक जीवन में जो वियोग होता है, जो दुख होता है, वह सुखद नहीं होता है, लेकिन काव्यगत जो रस होता है, जो करुण है, जो वियोग है, वह आनंददायक होता है। तो काव्य के रूप में भी करुण रस आनंददायक माना जाता है। जो यह भ्रांति है कि काव्य में करुण रस अच्छा नहीं माना जाता, यह निर्मूल है, इसका कोई आधार नहीं है। यदि ऐसा होता तो महर्षि वाल्मीकि, जिन्होंने करुण रस प्रधान वाल्मीकि रामायण की रचना की, इतनी प्रसिद्ध नहीं होती। विश्व में सबसे ज़्यादा अगर किसी ग्रंथ को पढ़ा जाता है, उस पर टीका लिखी जाती है, तो वह रामायण है। तो रामायण करुण रस प्रधान होने के बाद भी संपूर्ण विश्व में प्रसिद्ध है। इसलिए करुण रस को भी काव्य में उचित तरीके से रस रूप में स्वीकार किया गया है। अब हम आते हैं रसों के क्रम के संदर्भ में। रसों का क्रम क्या है, इसके विषय में भी अनेक आचार्यों में मतभेद है। श्रृंगार हास्य करुण रौद्र वीर भयानकाः विभत्सोद्भुत इत्यष्टौ रसाः शांतस्तथा पुनः। भरत मुनि द्वारा क्रमबद्ध किए गए इस रस संख्या के विषय में आचार्य अभिनव गुप्त ने अपने ग्रंथ अभिनव भारती में रसों के क्रम के महत्व में विषय से विस्तार पूर्वक वर्णन किया है कि यह रसों का क्रम क्या है, श्रृंगार के बाद हास्य क्यों है, हास्य के बाद करुण, श्रृंगार के बाद सीधे विभत्स क्यों नहीं आ सकता। तो इनके क्रमों के संदर्भ में आचार्य अभिनव गुप्त ने अपने ग्रंथ अभिनव भारती में वर्णन किया है। तो वो रस मूलतः कितने हैं, तो श्रृंगार, हास्य, करुण, रौद्र, वीर, भयानक, विभत्स और अद्भुत, और ये आठ रस हैं। नवा रस, रस है शांत रस। अब इन रसों का जो क्रमिक महत्व है, इनको इस क्रम में रखने का महत्व क्या है, तो सबसे पहला रस रखा गया है श्रृंगार रस, जो जीवन का प्राणभूत है। अर्थात यदि जीवन में काम न हो, यदि जीवन में रति न हो, प्रेम न हो, तो सृष्टि की कल्पना संभव नहीं है। इसीलिए रसों में भी हमें आनंद की अनुभूति पहले होनी चाहिए, हमारा जीवन सुखमय हो, इसलिए सबसे पहले श्रृंगार रस को रखा गया। श्रृंगार रस काम प्रधान रस है, अर्थात जिसमें रति की प्रधानता है, जिसमें आनंद की प्रधानता है, सुख की प्रधानता है। अब जब व्यक्ति सुखी होगा तो उसी से हास्य की उत्पत्ति होती है। जब व्यक्ति खुश होता है, प्रसन्न होता है, तो उसी से उसके जीवन में हंसी भी आती है। हास्य रस की उत्पत्ति इसीलिए श्रृंगार से मानी जाती है। जो किसका अनुगामी है, किनका अनुकरण करता है, श्रृंगारानुगामी।
हास्य रस श्रृंगार का अनुकरण करता है। श्रृंगार के द्वारा प्रसन्नचित्त होने के बाद वह उसका अनुकरण करता है और जीवन में हास्य का प्रवेश होता है। इसलिए श्रृंगार के बाद हास्य रस को रखा गया है। अब हास्य का विपरीत क्या है? प्रसन्नता का विपरीत क्या है? करुण है। यह हास्य विरोधी होता है। अर्थात जीवन में जब कभी विपरीत परिस्थितियां आती है तो सुख के बाद जैसे दुख लगा रहता है, इसी प्रकार से हास्य रस के बाद करुण रस को रखा गया है। इसलिए करुण रस क्या है? यह हास्य विरोधी है, यह प्रसन्नता का विरोधी है, यह सुख विरोधी है। पुनः यह करुण रस किसके कारण उत्पन्न होता है? जब हम कोई क्रोध में कार्य करते हैं। चौथे क्रम पे रौद्र रस है। रौद्र रस की उत्पत्ति का कारण क्या है? यह क्रोध की उत्पत्ति का कारण क्या है? करुण है। जब हमें कोई दुख होता है तो उस दुख के कारण क्रोध उत्पन्न होता है। करुण रस का जो निमित्त है, कारण है, वह क्या है? क्रोध है। किसी न किसी अप्रिय घटना के कारण ही हमारे अंदर क्रोध उत्पन्न होता है। कोई घटना ऐसी घटे जिससे मन विक्षिप्त हो, जिससे मन में क्रोध उत्पन्न हो, तो रौद्र रस जो है उसका जो निमित्त है वह क्रोध है। इसलिए करुण रस के बाद रौद्र रस को रखा गया है। रौद्र रस के बाद वीर रस को रखा गया है। वीर रस क्यों रखा गया है? क्योंकि वीर रस जो होता है वह धर्म प्रधान है, अर्थ प्रधान है। क्रोध के कारण व्यक्ति जब किसी कार्य को करता है, विवेक से करता है, तो वह वीर के रूप में कार्य भी करता है। तो धर्म प्रधान और अर्थ प्रधान होने के कारण रौद्र रस के बाद वीर रस को रखा गया है। वीर रस के बाद भयानक रस आता है। भय अर्थात जब कोई उत्साह से किसी कार्य को करता है तो उससे भय की भी उत्पत्ति होती है। इसलिए भयानक रस का जो मूल कारण है वह है भय। भयानक रस से, रस से भय की उत्पत्ति होती है। भयानक रस के बाद विभत्स रस को रखा गया। विभत्स मतलब जब किसी विभत्स घटना को देखते हैं तो मन में एक जुगुप्सा उत्पन्न हो जाता है। एक घृणा, विभत्स रूप देख लो तो एक घृणा उत्पन्न हो जाता है। जैसे बहुत ज़्यादा किसी के शरीर के रक्त को, उसके अंग छिन्न भिन्न अंग को देख लो, विभत्स दृश्य देख लीजिए आप, तो उससे क्या होता है, जुगुप्सा पैदा हो जाती है। इसलिए भयानक के बाद विभत्स रस को रखा गया है और विभत्स रस के बाद अद्भुत रस को रखा गया है कि कुछ आश्चर्य करने वाला विस्मय, कुछ ऐसी घटनाएं हो जिससे जीवन में विस्मय आश्चर्य उत्पन्न हो। इसलिए विभत्स रस के बाद अद्भुत रसों को रखा गया है। और जब ये सारे रस निर्मूल हो जाएं, ये जब सारे रसों का कोई मोल न रह जाए, महत्व नहीं रह जाता है, तब शांत रस की उत्पत्ति होती है। जब इन अष्ट रसों से व्यक्ति मोह रहित तो हो जाए, इनसे मुँह अपना मोड़ ले, इनके प्रति वह निर्वेद हो जाए, इनके प्रति कोई भाव न रखे, तो वह शांत रस हो जाता है। और रसों में सबसे महत्वपूर्ण रस शांत रस की भी को भी माना जाता है। जैसे जब व्यक्ति के अंदर शांत रस जो है वो शम, शम अर्थात जब मन में भावों का शमन हो जाए, भावों को दबा दिया जाए, वह शांत रस है। तो इन नव रसों को इनके क्रम में रखने का यही कारण है कि एक रस, प्रत्येक रस एक दूसरे से क्रमशः जुड़ा हुआ है। आगे हम इस तालिका के माध्यम से देखेंगे कि प्रत्येक रस का स्थायी भाव क्या है, उसके व्यभिचारी भाव क्या है, उस रस के देवता वर्ण कौन है और उस रस के देवता कौन है। श्रृंगार रस, श्रृंगार रस का स्थायी भाव, स्थायी भाव किसे कहते हैं, ये आपको पूर्व में चर्चा हुई है कि जो भाव मन में स्थिर हमेशा रहते हैं, हमेशा जो भाव मन में बने रहते हैं और अनुकूल सामग्री पाते ही उत्पन्न हो जाते हैं, उसे स्थायी भाव कहते हैं। जब नायक और नायिका, प्रेमी और प्रेमिका मिलते हैं तो आपस में मिलने के बाद उनके अंदर जो भाव उत्पन्न होता है वह रति का भाव है। ऐसे ही हास्य, जब दो लोग मिले आपस में हास्य परिहास करें तो उनके अंदर का स्थायी भाव उत्पन्न होता है। तो प्रत्येक रस का स्थायी भाव, प्रत्येक रस का व्यभिचारी भाव और उसके वर्ण, उसके देवता अलग-अलग होते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति है, उसका व्यभिचारी भाव लज्जा है, हास है, चिंता है, कुतूहल प्रभृतयः है। कुतूहल प्रभृतयः अर्थात एक दूसरे को उत्सुकता के साथ देखना, एक दूसरे के प्रति लज्जा करना, हास परिहास करना, यह श्रृंगार का व्यभिचारी भाव है। श्रृंगार रस का जो वर्ण है, जो वर्ण से तात्पर्य है कलर, कौन से वर्ण को, किस रंग को श्रृंगार रस माना जाता है, तो श्याम, जो श्याम वर्ण है, कृष्ण का जो वर्ण है वह श्याम वर्ण है, इसलिए इसका वर्ण श्याम वर्ण माना जाता है और श्रृंगार रस के देवता विष्णु को माना जाता है। इसी प्रकार हास्य रस का स्थायी भाव हास है, इसका व्यभिचारी भाव निद्रा, आलस्य आदि है। इस रस का वर्ण जो है वह श्वेत वर्ण है और इसके देवता प्रमथगण हैं, अर्थात कामदेव आदि जो हैं यह इसके देवता माने जाते हैं। करुण रस का स्थायी भाव शोक है, इसके व्यभिचारी भाव मोह है, विषाद है, ग्लानि है, स्मृति प्रभृतयः, अर्थात अन्य भी व्यभिचारी भाव है। तो करुण रस क्या है? जब किसी वियोग होता है तो उससे शोक की उत्पत्ति होती है। जब हम किसी से वियोग में जाते हैं, जब राम सीता से बिछुड़ते हैं तो उन्हें मोह होता है, विषाद होता है, ग्लानि होता है। तो करुण रस का व्यभिचारी भाव मोह है, विषाद, ग्लानि आदि इसके व्यभिचारी भाव हैं। इसका वर्ण कपोत वर्ण है और इसके देवता यम माने जाते हैं, यमराज को माना जाता है। रौद्र रस जब किसी कारण से व्यक्ति क्रोधित होता है तो रौद्र रस का जो स्थायी भाव है, मूल भाव जिसको कहते हैं, जो आपके हृदय में हमेशा से विद्यमान है, वह जैसे ही उस तरीके की घटना या परिस्थिति आपके पास समक्ष आती है, आप वह भाव स्वतः आपके अंदर से उत्पन्न हो जाता है। दो लोगों के बीच झगड़े या आपका किसी से अगर विवाद होता है तो उस समय आपको जो क्रोध उत्पन्न होता है, वो क्रोध आया कहाँ से? वह क्रोध आपके अंदर स्वतः विद्यमान है। तो रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध है, इसके व्यभिचारी भाव मद है, अमरस है, मोह है, क्रोध आदि के कारण ये भाव उत्पन्न होते हैं। इसका वर्ण रक्त वर्ण है, रक्त वर्ण इसका वर्ण है और इसके देवता रुद्र अर्थात शिव को माना जाता है। वीर रस का स्थायी भाव उत्साह है, इसके व्यभिचारी भाव के अंतर्गत धृति, मति, गर्व, जब व्यक्ति उत्साह में कोई कार्य करता है तो यह व्यभिचारी भाव उत्पन्न होते हैं। इसका जो वर्ण है यह गौर वर्ण है या हेम वर्ण है, अर्थात सुवर्ण का, सोने का जो वर्ण होता है सुवर्ण वर्ण है। इसके देवता इंद्र को माना जाता है। वीर रस के देवता इंद्र हैं। भयानक रस का स्थायी भाव भय है। जब आप किसी भयानक दृश्य को देखते हैं, स्थिति को देखते हैं तो आप भयभीत होते हैं। और उसका जो व्यभिचारी भाव वो क्या है? जब शंका मन में उत्पन्न हो जाए, भ्रांति हो, तो यह उसके व्यभिचारी भाव है। भयानक रस का जो वर्ण है वह कृष्ण वर्ण है और इसके देवता काल हैं। विभत्स रस का स्थायी भाव जुगुप्सा है। इसका व्यभिचारी भाव मोह, आवेग, अवस्माद और व्याधि आदि है। यह विभत्स रस का व्यभिचारी भाव है। इसका वर्ण नील वर्ण होता है और इसके जो देवता है वह महाकाल माने जाते हैं। अद्भुत रस का स्थायी भाव विस्मय है। इसका स्थायी भाव व्यभिचारी भाव वितर्क, भ्रांति, आवेग और हर्ष आदि इसके व्यभिचारी भाव हैं। इस रस का जो वर्ण है वह पीत वर्ण है और इसके देवता ब्रह्मा को माना जाता है। शांत रस, शांत रस का स्थायी भाव शम है। इसका जो व्यभिचारी भाव है वह निर्वेद है। धृति, मति और दया आदि यह शांत रस के व्यभिचारी भाव है। इसका जो वर्ण है वह धवल वर्ण है, शुभ्र वर्ण जो है सफेद इसका वर्ण है। जब मस्तिष्क में जब कोई भाव ही न रह जाए, वह भाव जो होता है वह शांत रस में प्राप्त होता है, इसलिए इसको शुभ्र वर्ण माना गया है और इसके देवता नारायण को माना गया है। इन सभी रसों में शांत रस के महत्व के विषय में आचार्य विश्वनाथ ने भी, आचार्य भरत मुनि और आचार्य अभिनव गुप्त ने भी अपने ग्रंथ में उल्लेख किया है। अलंकार शास्त्र में शांत रस का महत्वपूर्ण स्थान है। आचार्य भरत मुनि के अनुसार शांतो नाम सम स्थायी भावात्मको मोक्ष प्रवर्तक। जो शांत नामक स्थायी भाव है यह मोक्ष को प्रदान करने वाला है। जब आपकी सारी इच्छाएं, वासनाएं, कामनाएं सब निर्मूल हो जाए, जब ऊपर के आठ रसों में आपका लगाव खत्म हो जाए, उनके प्रति जब आप निर्वेद हो जाते हैं, तब आप शांत रस को प्राप्त होते हैं। इसलिए शांत रस जो है वह ब्रह्म का वाचक माना जाता है, मोक्ष का वाचक माना जाता है। यह परिपक्व भाव को प्रदर्शित करता है। जब संसार के पदार्थों द्वारा मन में सुख दुख क्रोध के भाव न उत्पन्न हो तो वही समभाव है। अर्थात मन में विकारों का नष्ट हो जाना, मन से विकारों का निकल जाना, जो समत्व भाव है, समभाव है, विचारों का दब जाना जो है वही समभाव है। अंततः सभी रस शांत रस में ही विलीन हो जाते हैं। धन्यवाद।